ही ना स्टेट के मुखिया हैं। अब मुखिया आदेश करे अब मुलाजिम कहे कि नहीं मानेंगे। ये तो स्थिति यही ना आ गई है, इसको लेकर मुख्यमंत्री की फजीहत हो रही है। और आप देखा आपने कल मुर्दाबाद का नारा लगा, अधिकारी सरकार की नीतियों को, कार्यक्रम को लागू करने का अधिकारी है वो, उन कोई पॉलिसी मेकर नहीं है, वो प्रोग्राम थोड़े चाकआउट करेगा। ये काम इसी मंत्री को और सीएम को होता है। कहा है कि किसी अधिकारी को, एक सामान्य नागरिक को भी गाली देने का अधिकार नहीं। शिक्षक तो शिक्षक हैं और कोई चाहे विधायक हो। पालिका भी चरमरा गई है bihar में, शासन का इकबाल समाप्त होता दिख रहा है और सीएम की हनक खत्म हो गई है। शिक्षक पिछले 10, 12, 15 साल से ये सारा पचहत्तर हजार स्कूल सवा दो करोड़ छात्र को पढ़ा रहा है, तो सारी व्यवस्था सब कुछ तो आप सवाल उठा रहे हैं। मंत्री जो कुछ कर रहे थे, बाजू में बैठे थे सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा, दोनों डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, करें क्या वहाँ? वो जाकर आप क्या चाहते हैं राजद के साथ फिर वो बैठ जाते हैं और उसे ही आवाज़ उठाते हैं।
आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। शिक्षा विभाग के एसीएस केके पाठक को लेकर जिस तरह से bihar विधानमंडल में दोनों सदनों में जो विपक्ष हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इन्हें निलंबित किया जाए, लेकिन वहीं bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar हैं जो उनके तारीफ करने में लगे हुए हैं। हमारे साथ बात करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार है Arun Pandey सर। सर, कैसे देख रहे हैं जिस तरह से सदन में लगातार केके पाठक के मुद्दे हैं जो दिखने को मिल रहा है, जनहित के मुद्दे नहीं दिख रहे हैं, तो क्या लग रहा है क्यों केके पाठक को Nitish Kumar संरक्षण दे रहे हैं?
ये भी नहीं, ये भी जनहित का ही मुद्दा है कि के पाठक को लेकर सरकार की दोनों सदनों में फजीहत हो रही है। विपक्ष तो अपना काम कर रहा है, विपक्ष यही जनहित का सवाल है। सवाल ये है कि यदि स्कूल की टाइमिंग बदलने का ऐलान कर दिया चीफ मिनिस्टर ने तो लागू होगा ना। एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं, मुख्यमंत्री ही ना स्टेट के मुखिया हैं। अब मुखिया आदेश करे अब मुलाजिम कहे कि नहीं मानेंगे, ये तो स्थिति यही ना आ गई है, इसको लेकर मुख्यमंत्री की फजीहत हो रही है। और आप देखा आपने कल मुर्दाबाद का नारा लगा, सीएम शर्म करो का नारा लग रहा है। शर्म करो क्यों विपक्ष उठा रहा है? आपने मौका दिया है कि भाई आप फरमान जारी करते हैं और आप ठीक से उलट आदेश हो रहा है के वो कह रहे हैं कि नौ से पाँच ही स्कूल की अवधि रहेगी और अपने सारे निरीक्षी पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि नहीं आपको साढ़े आठ बजे स्कूल में पहुंच जाइए, नौ बजे तक यदि शिक्षक नहीं आया रहे एक दिन का उसका वेतन काटिए, एबसेंट कीजिए। तो सर, ये तो सीएम के ऐलान का, सरकार के आदेश की धज्जी उड़ रही है। देखिए कोई अधिकारी जो कहीं रूल्स ऑफ एग्जीक्यूटिव बिजनेस है ना, उसमें अधिकारी सरकार की नीतियों को, कार्यक्रम को लागू करने का अधिकारी है, वो उन कोई पॉलिसी मेकर नहीं है, वो प्रोग्राम थोड़े चाकआउट करेगा। ये काम इसी मंत्री को और सीएम को होता है। यहाँ हैरानी भरी बात है कि सीएम का आदेश के के पाठक नहीं मान रहे हैं। अब तो इसमें कोई कहीं कोई प्रमाण की जरूरत नहीं। और आप देख लीजिए एक और आज हंगामा असेंबली में, तो हंगामा इसके कारण भी हुआ कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की और के के पाठक ने शिक्षकों के संबंध में कुछ अपशब्द कहा।
पूर्व शिक्षा मंत्री ने वो वीडियो दिखाना चाह रहे थे, सुना भी दिया। उस पर उन्हें जो वर्तमान शिक्षा मंत्री अभी हैं विजय कुमार चौधरी ने उनको नियम भी पढ़ाया कि भाई आप तो विभाग के शिक्षा मंत्री रहे, ये नियम नहीं है हाउस में, आप कुछ यहाँ दिखाएंगे तो स्पीकर से अनुमति लेनी होगी। और उन्हें जानकारी दी कि विधान परिषद में कल यही मसला उठा था सेम, तो हमने परिषद के सभापति के हवाले कर दिया कि आप देख लीजिए और इसके बाद जो आपका नियमन होगा सरकार कार्रवाई करेगी। हालांकि शिक्षा मंत्री ने बड़ी दृढ़ता से कही है, इसी दृढ़ता को आपको समझना चाहिए। कहा है कि किसी अधिकारी को, एक सामान्य नागरिक को भी गाली देने का अधिकार नहीं। शिक्षक तो शिक्षक हैं और कोई चाहे विधायक हो। ये इसमें जो दृढ़ता, और ये भी कहा कि आप जो कहिए तो अब तो परिषद के सभापति को और उस उनके साथ जो वहाँ सदस्य हैं उन पर निर्भर है कि हाउस में सिर्फ आवाज़ उठाते हैं कि कार्रवाई भी होगी। मैं मानता हूं कि के, के, के पाठक की कार्यशैली वांछित नहीं है, बिल्कुल नियम संगत नहीं है। सब काम जो करूँ, राजभवन से भी टकराव उन्होंने ले रखा है। राजभवन मना कर रहा है कि आप बैठक मत कीजिए, बीसीज और सबको नहीं बुलाइए, और ये कह रहे हैं कि भाई जो तुम क्यों राजभवन से पूछा, ये तो उन्होंने मूर्खतापूर्ण कार्रवाई की है। ऐसी चिट्ठी आपने देखी होगी, आज अखबार की सुर्खियां बटोर रही हैं। क्या हो रहा है? अभी तो लगता है कि सीएम बड़ा की अधिकारी, अब तो लोग को यही ना है।
यही तो लग रहा है कि कार्यपालिका बड़ा है कि विधायिका बड़ा है, इस तरह के सवाल भी उठने लगे।
नहीं देखिए, चीफ मिनिस्टर विधायिका के भी अंग हैं और कार्यपालिका के तो प्रधान ही हैं।
जी
ये कार्यपालिका भी चरमरा गई है bihar में, शासन का इकबाल समाप्त होता दिख रहा है और सीएम की हनक खत्म हो गई है।
जी। तो सर ये मेरा सवाल ये भी है कि Nitish Kumar सीएम को क्यों लग रहा है, क्यों, क्या मजबूरी है कि के के पाठक के बड़ाई कर रहे हैं और इस तरह का फरमान जारी कर रहे हैं, फजीहत हो रही है सरकार के, फिर भी उनके फरमान को नकार रहे हैं।
देखिए, उनकी सीएम की मजबूरी क्या है वो तो मजबूरी वही बता सकते हैं। आज तो अशोक चौधरी हैं पूर्व शिक्षा मंत्री, वो तो के के पाठक के पक्ष में खड़े हो गए।
जी। पक्ष में खड़े
उन्होंने कहा कि के के पाठक अच्छा काम कर रहे हैं, हाँ सुधार रहे हैं, मैंने शिक्षकों पर जो डंडा डंडे की कार्रवाई चला रहे हैं वो सही कर रहे हैं, ऐसा ही नहीं कर रहे हैं।
स्कूल टाइमिंग सुधर रहे हैं, शिक्षक जी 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 जी
भला बताइए कि ये लोकतांत्रिक व्यवस्था में शिक्षक तो सोसाइटी में सबसे अधिक रिस्पेक्ट कमांड करने वाला कौन है भाई? हम आप सबको शिक्षक नहीं बनाया है इस रूप में, तो शिक्षक को हम क्या समझते हैं? हर समाज में कुछ बुरे लोग भी होते हैं, ज़्यादा अच्छे ही लोग ना होते हैं।
जी
यदि कुछ शिक्षक अयोग्य हैं तो आप उनको इन सर्विस ट्रेनिंग दीजिए, उनको निकाल बाहर कीजिए।
जी
अभी सक्षमता परीक्षा को लेकर टकराव है। अरे भाई, एक कोई नियुक्ति के लिए ना परीक्षा होती है जी, कितनी बार परीक्षा हुआ करेगी?
जी जी
इसके बाद रिफ्रेशर कोर्स होता है सर, उसकी सेवा सुधार के लिए कुछ ट्रेनिंग दी जाती है। ये फिर अधिकारियों की सोच पर तरस खाती है। अधिकारियों ने समझाया और नीतीश गवर्नमेंट ने माना कि नहीं, चार पांच बार आप सक्षमता परीक्षा लीजिए। आज सारे जो bihar के नियोजित शिक्षक हैं सरकार की नज़र में पता नहीं अयोग्य हैं, सक्षम नहीं हैं, तो उनकी सक्षमता परीक्षा ले रहे हैं।
हम्म। इस पर सरकार के
इन अरे सरकार की फिर सरकार की सोच पर तरस खाना चाहिए।
जो शिक्षक पिछले 10, 12, 15 साल से इस सारा पचहत्तर हज़ार स्कूल सवा दो करोड़ छात्र को पढ़ा रहा है, तो सारी व्यवस्था सब कुछ तो आप सवाल उठा रहे हैं अपने। ये आपने बीपीएससी से नियुक्ति की है, इसको सब लोग सराह रहे हैं कि चलिए भाई आपने योग्यता नहीं दक्षता सबकी परीक्षा ली, दो लाख शिक्षकों की नियुक्ति की, और वो किसने रोका था भाई? आपने पहले शिक्षा मित्र बहाल किया, मुखिया को काम दिया, वो अपना बस्ता ढोने वाला बहाल किया था, ग्यारह सौ महीने पर कोई शिक्षक पढ़ाएगा? उस समय था, बात तो जो ग्यारह सौ में बहाल हुआ था ना, उसको अभी चालीस हज़ार मिल रहा है, उसको भी पता नहीं था कि हमको पढ़ाना भी पड़ेगा, वो पढ़ाने के लिए आया भी नहीं था। क्या वो शिक्षा मित्र को आपने नियोजित शिक्षक बनाया, फिर अब और भी उसको देने जा जा रहे हैं।
सक्षमता का जी।
हाँ, और उसी तरह से नीतीश जी भी कमाल किए, आए तो उन्होंने कहा कि डिग्री लाओ नौकरी पाओ, मतलब डिग्री वाले को वो डिग्री में कुछ है भी, डिग्री का मतलब योग्यता ना होता है, तो डिग्री ले आओ नौकरी पाओ, ये भी चलाया इन्होंने।
नॉलेज यस सर
सब कुछ करके और फिर उसके बाद आज जो सूझी है, मैं मानता हूँ अधिकारियों की सोच और जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, आखिर इस सब चीज़ के लिए तो किस पर उंगली उठेगी, लोग जनता किसे हिसाब लेगी, जनता भी देख रही है।
आँख बाँध कर।
Nitish Kumar ही ना मुख्यमंत्री हैं, अब उनका आदेश अधिकारी नहीं मान रहा है तो फिर इस पर एक्शन कौन करेगा, हम आप करेंगे?
लेकिन सर सवाल ये है भी है कि जब विपक्ष में बीजेपी थी तो शिक्षकों के लिए शिक्षक के मुद्दे को लेकर प्रदर्शन भी किया था और आज चुप्पी साधे हुए हैं और कह रहे हैं कि एक जांच कमेटी बनानी चाहिए, उसके बाद के के पाठक पर कार्रवाई करनी चाहिए। तो ऐसा क्यों वो जांच कमेटी की मांग कर रहे हैं कि जांच कमेटी बैठाइए?
अरे भाई साहब देखिए, जी बीजेपी की बात, अब तो सत्ता सुख न है, तो विपक्ष में बैठने पर उसकी बातचीत बोली आचरण कुछ और होता है, अब सरकार में है तो वही उनसे उम्मीद रखते हैं, वही सब कुछ। बताइए ना, अभी तो कल मुख्यमंत्री जो कुछ कर रहे थे, बाजू में बैठे थे सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा, दोनों डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, करें क्या वहाँ? वो जाकर आप क्या चाहते हैं राजद के साथ फिर वो बैठ जाते हैं और उसे ही आवाज़ उठाते हैं। सिस्टम होता है, अब वो सरकार में है, मुझे लगता है कि सम्राट चौधरी तो नियोजित शिक्षकों को लेकर सड़क पर थे, बैठक की थी।
बैठक बैठक भी किए थे,
अब वो जिस दिन बैठक किए उसके पहले ही विजय कुमार चौधरी ने तीन टर्म की जगह पांच टर्म का आदेश निकाल दिया, तो बात क्या होनी थी?
पांच टर्म कर दिया, दो टर्म ऑफलाइन
अब तो मांग रहा है लोग, शिक्षक कह रहे हैं नियोजित शिक्षक की सक्षमता परीक्षा का हम बहिष्कार करेंगे। हालांकि अस्सी हज़ार शिक्षकों ने फॉर्म भरा है और अब छब्बीस तारीख को परीक्षा भी होनी है, वो तो विभक्त होगा ही नहीं।
फॉर्म भरा हुआ
जैसे बारह अठारह शिक्षक संगठन है, कुछ लोग का है कि नहीं सक्षमता परीक्षा मत लो, कुछ लोग था कि नहीं भाई सब पुराने लोग हैं, उनको कंप्यूटर की जानकारी नहीं है, लिखित परीक्षा ले, सरकार ने दो लिखित परीक्षा भी कर दी है।
सिलेबस।
फिर कई और मांगे हैं जो बहुत ही जायज़ मांग है। मैं तो इस सक्षमता परीक्षा की सोच को ही गलत मानता हूँ। जो अब सर्विस जो है ना, देखिए क्लास वन से फाइव जो जिन शिक्षकों को पढ़ाना है उसको सर्विस में कुछ बताइए कि जहाँ कमी है, कैसे छोटे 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 बच्चे को आप सिखाना है, वहाँ पढ़ाना क्या है, बच्चे जाते हैं पहली बार, उसको सिखाना है आपको।
सर शिक्षकों में तो ये भी एक आक्रोशित है कि आप सक्षमता परीक्षा ले रहे हैं, सक्षम क्यों जांच रहे हैं?
हाँ
आप इसके डिपार्टमेंटल एग्जाम दे सकते थे नाम या इस तरह के नाम दे सकते थे, लेकिन आप सक्षमता ये तो
देखिए, अब ये अब नहीं, अब ये स्टेज नहीं, अब ये स्टेज ओवर हो गया है।
अब तो सक्षमता परीक्षा हो रही है, पिछले आप याद कीजिए मई महीने शिक्षक दिवस कब होता है?
हाँ।
सितंबर में ही से। अब देखिए पहली बार शिक्षकों ने पूरे bihar में आंदोलन तो जारी है ना, अब तक तो सरकार नहीं मानी, तब तक वाम दल के नेता लोग कर रहे थे, बीच में भाजपा आ गई विपक्ष में तो उसने भी इसको अपनाने की कोशिश की। शिक्षक तो वही प्रताड़ित होने के अभी प्रताड़ित हो रहे हैं, उन्हें राहत कहाँ मिली? परीक्षा हो ही रही है। अब कहा गया है, नीतीश जी ने कहा कि मामूली परीक्षा होगी। अरे मामूली परीक्षा क्या होती है? उनके बाप माई का नाम पूछा जाएगा? आखिर चंद दस सवाल कीजिएगा ना, हम आप अखबार में हम आपसे दस गो जनरल नॉलेज पूछा जाए और नहीं आप जवाब देंगे त्वरित तो आप अयोग्य हो गए। यही सोच है। देखिए हम फिर कहते हैं नौकरशाही की ये सोच, अफसरशाही इस सोच को कैसे जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव हैं वो कैसे इंडोर्स करते हैं, यहाँ हैरानी है। और फिर शिक्षकों की मांग है नहीं, जो चौदह साल तेरह साल दस साल से काम कर रहा है, क्या उनकी सेवा निरंतर नहीं होनी चाहिए? आज वो सभी नए शिक्षक हो जाएंगे। फिर लोग मानते हैं ऐच्छिक ट्रांसफर, आज जो सारे शिक्षक बहाल हुए हैं सब अपने घर में मत कीजिए। लेकिन अब ये कहाँ है, अभी फिफ्टी परसेंट लड़कियाँ हो गई हैं अभी। अब जो अध्यापिकाओं की संख्या तो काफ़ी ना हो गई है, वन टू एट तक में फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन है और ऊपर में थर्टी, इतनी सारी महिलाएं हो गई हैं। अब बेतिया को आप दे दीजिए गया के किसी सुदूर गांव में, कभी कोई कहीं है रहने की व्यवस्था भी। ब्लॉक लेवल तक के कर्मचारी स्कूल गांव-गांव में हैं, नहीं है? पचहत्तर हज़ार स्कूल ग्रामीण क्षेत्र में भी, तो वहाँ शिक्षक के रहने की भी सोच, उनकी सुरक्षा की सोच, ये सब कुछ कौन सोचेगा आखिर? ये सारी व्यवस्था अब तो सोच कई बनती है बात को, लेकिन वही कहते हैं कि एक पूरा गड़बड़ हो गया है सुधार के नाम पर। फिर मैं कहता हूँ के के पाठक का मिशन सुधार के तहत कुछ कार्रवाई अच्छी हुई है, फरमान, और फिर ये दर्द आप देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री कह रहे हैं और मानने को तैयार नहीं है। ये सबसे अधिक हैरानी की बात है। आप जान लीजिए कौन बड़ा कौन छोटा, कौन जीतेगा कौन हारेगा।
क्या कुछ कर रहे थे जो वरिष्ठ पत्रकार है Arun Pandey सर, आपने सुना जिस तरह से शिक्षा विभाग के जो एसीएस है के के पाठक वो लगातार जो फरमान जारी कर रहे हैं जिसको लेकर विपक्ष हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं और इनका साफ तौर पर कहना है कि जो Nitish Kumar की भी बात नहीं मान रहे हैं तो ये जो सरकार की है जो फजीयत हो रही है। इस तमाम खबर बने रहे news4Nation के साथ। नमस्कार।